अन्य दुरघटनाओं की तुल्ला में विमान दुरघटनाई दुरलब होती हैं लेकिन जब वे होती हैं उत्यों उन्हें गंभीर छटी और व्यक्तिकाद चोटो का सामना करना पड़ता है और इन में से ही एक है बर्ट स्ट्राइक जो एक पक्ची के विमान के इंजन से टकर बर्ट स्ट्राइक की घटनाओं के कई मामले सामने आये हैं लेकिन जो सबसे ज्यादा चर्चा में रही वह 2009 में होने वाले यूएस एरवेज की उड़ान एक पांच चार नौ का मामला था नियोक शहर से उड़ान भरने के दो मियट बाद ही साड़े तीन केजी के हंसों के जुण से टकराने के बाद इसका एंजन फेल हो गया और फिर 155 लोगों की साथ इसके पाइलट ने इसी चमतकारिक तरीके से हट्सन नदी के ठंडे पानी मोतारा और सबकी जान बचाए विमानों के विशाल आकार और भार के कारण विमान दुर्खटनाएं अक्सर घातक हो ये योलो साइंस को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाने की बाद आल पे क्लिक करें भारत में हर साल लगबग हजार बट स्ट्राइकी दुर्खटना होती है और भारत सरकार के अनुसार एरलाइन उद्यों को इसे सालाना लगबग 15 से 20 करोड रुपे की छती होती जब एक 12 पाउंड या साड़े 5 किलो ग्राम का हंस एक विमान से टकराता है जो एक से 50 मिल या 275 किलो मेटर प्रति घंटे की रहतार से टेक अफ कर रहा हो तो इससे इतना बलुत पन होता है जितना की 455 केजी वजन का सामान 10 फीट की उचाई से गिरने पे होता है यानि की 13 1390 न्यूटन विमान 275 किलो मेटर की गती से उडान भर रहा होता है और देखते ही देखते ही 500-600 मिल प्रति घंटे की रहतार पकर सकता है इस विमान की उतरने के दौरान इंजन का पंखा 3-4000 चकर प्रति मियट लगा रहा होता है और उसके टिप की गती धुने की गती से भ चती पहुंचती है यह केवल इंजन के लिए खत्रा नहीं है कोकपिक के खिड़कियों के लिए भी है हाला कि यह पैनल आम तोर पर एक्रिलिक और कांच की तीन पर्तों से बने होते हैं जिने ओलों का सामना करने के लिए डिजाइन किया गया है ऐसी दुरखटनाओं से बच लेकिन ऐसी प्रणाली को प्रमानित करने में एक दर्शक से अधिक का समय लग सकता है पर कोशिश है जारी है तो दोस्तों अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हमारे चानल को सब्सक्राइब करें